हाँ तो आपके कोर्स का साइंस का लास्ट चैप्टर, सेकंड चैप्टर आज अपने स्टार्ट करेंगे। बहुत ही प्यारा सा ये चैप्टर है और पूरे पाँच नंबर का एग्जाम के अंदर ये आने वाला है, ठीक है। लेकिन आपको इसको समझना बहुत अच्छे से है क्योंकि पूरा थ्योरेटिकल चैप्टर है, पूरी की पूरी लेंदी है, लैंग्वेज है, थ्योरी भरी पड़ी है, ठीक है। लेकिन इसमें कुछ पार्ट डिलीट भी हो बता दूंगा मैं, उस वो कराऊंगा नहीं तो ऑटोमेटिक आप समझ जाना। और फाइव मार्क्स का क्वेश्चन या तो one plus one plus three आ सकता है, टू प्लस थ्री क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है। तो बहुत ईजी लैंग्वेज में करने वाले हैं, लेंदी ज़्यादा है, लेकिन जैसे मैं क्वेश्चन बनाऊंगा आपके, उन क्वेश्चन को वैसा का वैसा आपको उतारना है कि छोटे भी बड़े भी, तीन नंबर के, दो नंबर के, वन नंबर, वैसे के वैसे आपको नोट्स बनाना है। इस चैप्टर को मेरे साथ के साथ नोट्स बनाना है क्योंकि थोड़ा लेंदी ज़रूर, लेकिन अपन ईजी वे में इसको करने वाले, थोड़ा अलग तरह से करेंगे, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से, ठीक है। चलो फिर इस चैप्टर का नाम है आपकी बायोलॉजी का पार्ट है वैसे ये चैप्टर सेकंड, ठीक है, मानव तंत्र, ठीक है, यानी कि ह्यूमन सिस्टम, मतलब हमारे पूरे शरीर के बारे में, अंगों के बारे में, कैसे खाना पचता है, कैसे खाना डाइजेस्ट होता है, ये बातें इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। और ये पूरे आपके न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग फाइव मार्क्स का ही चैप्टर है। लेंथी सबसे ज़्यादा है, बड़ा सबसे ज़्यादा है, नंबर पाँच का ही है, इसलिए इंटरेस्ट थोड़ा डेवलप करके पढ़ना है इसको, ज़्यादा मुश्किल नहीं, थोड़ी थोड़ी सी ज़्यादा है, दो चार डायग्राम भी है इसमें, लेकिन अच्छे ईजी लैंग्वेज है तो प्रैक्टिस करोगे तो ईजिली वन वीक के अंदर अंदर ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मेहनत बहुत ज़्यादा आपको अच्छे से करनी है, ठीक है। लेकिन मैं जैसे जैसे क्वेश्चन आपको छोटे बड़े बनवा रहा हूँ वो अपन को लेना है। जैसे कि मानव तंत्र, इसमें अपन पहले digestive system है आपका, सबसे पहले क्या है, पाचन तंत्र। तो digestive system के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन digestive system के बारे में डायरेक्ट नहीं पढ़ेंगे। सबसे पहले ये पढ़ेंगे कि digestive system होता क्या है, digestive system का काम क्या है, ठीक है भाई, मेनली क्या काम है, मेन फंक्शन क्या है। फिर digestive system का मतलब पाचन तंत्र, पाचन तंत्र में कौन कौन सी ग्लैंड या ग्रंथियां आती है, पाचन तंत्र यानी कि digestive system में कौन कौन से ऑर्गन आते हैं, शरीर के अंग आते हैं। ऐसे करते करते फिर उसका डायग्राम बनाएंगे। उसके बाद में फिर एक एक अंग उठाएंगे, एक एक पोर्शन, एक एक पार्ट हम ऑर्गन या अंग लेंगे, तब जाके डाउट क्लियर होंगे। सबसे पहले जो टॉपिक है digestive system, वो थोड़ा सा लेंथी है, बाकी तो ईजी होते, होते चले जाएंगे, ठीक है। तो मैं जैसे आपको लिखवा रहा हूँ ना वैसे करना है, क्योंकि एग्जाम में क्या है, क्वेश्चन तो आपको आते हैं लेकिन आंसर लिखना नहीं आएगा कि क्या पूछा है, तो वो मैं आपको डाउट सारे क्लियर कर दूंगा, ठीक है ना। और इन नोट्स के बाहर कुछ आपके जाएगा नहीं, बस इतना ही लिखना है आपको, समझते हुए चलना पड़ेगा, ठीक है, ओके। हाँ, तो अब क्वेश्चन आंसर बहुत ही इजी फॉर्मेट में आपको समझना है, पूरी बात को समझते हुए चलना है, क्योंकि पाँच नंबर में इसमें आगे पीछे कैसे क्वेश्चन आएंगे वो फॉर्मेट मैंने लिया है। जैसे कि मैं अगर क्वेश्चन की, इसका मतलब क्वेश्चन को मैंने तोड़ा है इस बड़े टॉपिक को। जैसे पहला क्वेश्चन लिखा मैंने कि शरीर की मूलभूत संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई का नाम लिखें, यानी कि write the name of basic structural and functional unit of the body. हमारे शरीर की क्रियात्मक हो चाहे संरचनात्मक हो, कोई सा भी स्ट्रक्चरल या फंक्शनल यूनिट पूछे बॉडी की, वो हमेशा सेल होती है। मतलब अपना शरीर सेल से बना है, कोशिकाओं से बना है। तो शुरुआत किससे मानी जाएगी? सेल।
सब कुछ हमारे शरीर का निर्माण करता कौन है? कोशिका, सेल। समझ गए? वन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। फिर है क्वेश्चन सेकंड है, पाचन तंत्र किसे कहते हैं? पहले क्वेश्चन फॉर्मेट समझो, फिर इस डायग्राम पे आएंगे। भाई जैसे अपन जो भी चीज़ खाना खाते हैं उसका डाइजेशन होता है, पाचन होता है, होता नहीं होता भोजन जो करते हैं अपन, वो कहते किसे हैं, डेफिनेशन में कैसा लिखें, वो अपन समझते तो हैं किसे कहते हैं, डेफिनेशन में कैसे लिखेंगे, तो ऐसा लिखना है कि भोजन के अंतर्ग्रहण से लेकर, अंतर्ग्रहण का मतलब जब अपन, यानी कि from the intake of food, जब भोजन को अपन अंदर, इंग्लिश वाले यहाँ देखेंगे, भोजन को जब अंदर लेते हैं, ये पूरा एक प्रोसेस है, वहां से लेकर मल त्याग मतलब अपशिष्ट बाहर जब तक निकलता है, मल त्याग तक एक तंत्र, एक सिस्टम काम करता है। भाई जैसे अपन ने खाना खाया और फिर वेस्ट बाहर निकल गया, तो इसमें एक सिस्टम काम करता है, तो जिसमें अनेकों अंग, ग्रंथियां, यानी कि खूब सारे ऑर्गन्स और ग्लैंड्स काम करती है। ऑर्गन का मतलब हमारे शरीर के अंग, कौन कौन से अंग, अभी सारी बातें पढ़ेंगे, लेकिन पहले डेफिनेशन समझो। बहुत सारे अंग और बहुत सारी ग्रंथियां ग्लैंड्स काम करती है, समझ गए? तो वो आपस में उनका सामंजस्य है, उनका आपस में क्या है, कोऑर्डिनेशन बना हुआ होता है कि अंग और ग्रंथियां आपस में मिलके काम करती है, कोऑर्डिनेशन है उनका, सामंजस्य है, उसी को आदि सम्मिलित सामंजस्य के साथ कार्य करते हैं, ये तंत्र पाचन तंत्र कहलाता है। इजी है ना? यानी कि from the intake of food to defect defecation a system comparison of various organs and glands function in close coordination. समझ गए? This system is called as the digestive system. इस पूरे सिस्टम को जो खाना खाया और पच के बाहर निकल गया, इन पूरे सिस्टम में जितने भी अंग और ग्रंथियां काम करती हैं उसको आपस में सामंजस्य होता है, कोऑर्डिनेशन होता है, उन सबको हम digestive system या पाचन तंत्र कहते हैं। सिंपल, इजी। फिर एक क्वेश्चन अलग से आएगा, आपके ध्यान रखना कि पाचन तंत्र का प्रमुख कार्य क्या है, मेन फंक्शन क्या है पाचन तंत्र का या digestive system का, यानी कि write the main function of digestive system. तब आपको लिखना है कि भोजन के जटिल घटकों को, अब देखो मैं एक बात बताता हूं, जैसे अपन ने खाना बाइट लिया, एक बाइट लिया, वो बाइट अभी क्या है, कॉम्प्लेक्स है, मतलब हार्ड है, मुश्किल है, ऐसा मान लो कि हिंदी में उसे बोलते हैं वो भी जटिल है भाई, बाइट जटिल है। फिर हमने उसको चबाया, ठीक है, चबाया, चबाने के बाद में वो हमारे अंदर फूड मतलब पेट में गया, अंदर गया, अंदर जाने के बाद में जो पचेगा, जो समझ पा रहे बहुत सारे एंजाइम्स हैं, बहुत सारे रिएक्शन हो गए अंदर, तब जाके वो पचेगा। ये इसका मेन काम है digestive system का, उसको पचाना। लेकिन वर्डिंग साइंस की होनी चाहिए कि जटिल घटकों को पाचन द्वारा सरलीकृत मतलब इजी बना देना।
सरलीकृत कर उसे एब्जॉर्ब कर लेना, अवशोषित करना पाचन तंत्र का प्रमुख कार्य है। यानी कि major function of digestive system are conversion of complex components, समझ पा रहे हो, जटिल, उसको इजी बना देता है, सिंपलर सब्सटेंस बना देता है, of the food into simpler substance and its absorption, और उसको फिर एब्जॉर्ब कर लेता है। ये इसका मेन काम है। वन वन मार्क्स के क्वेश्चन सीधे सीधे आएंगे यहाँ से, ध्यान रखना, ठीक है। एक बात और बता दूं, यहाँ से बड़ा पांच नंबर का क्वेश्चन नहीं आएगा, जहां तक चांस है वन वन और थ्री के आने के चांस है, इस बात को ध्यान रखना। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, पाचन तंत्र में सम्मिलित ग्रंथियों के नाम। अलग अलग क्वेश्चन सीखना है। पाचन तंत्र में मतलब digestive system में कौन कौन से ग्लैंड काम करती है, पाचन तंत्र में कौन कौन से अंग यानी कि ऑर्गन्स काम करते हैं, इन दोनों को अलग अलग पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट चांस है, इसलिए अपन ने इसको अलग अलग लिखा है। क्वेश्चन है कौन कौन सी ग्रंथियां काम करती है पूरे digestive system में, पाचन तंत्र में। एक तो लार ग्रंथि काम करती है, ठीक है, एक यकृत ग्रंथि काम करती है और एक अग्नाशय काम करता है। यानी कि write the names of glands involve in the digestive system, यहां तक क्वेश्चन है, ठीक है। Write the names of glands involve in the digestive system. तो पहली Salivary gland यानी कि आपकी लार ग्रंथि होगी सलाइवरी, दूसरी यकृत यानी कि लीवर, और तीसरी पैंक्रियास यानी कि अग्नाशय। ये तीन वेरी इंपॉर्टेंट ग्रंथियां हमारे शरीर में, पाचन तंत्र में, digestive system में काम करती हैं अलग से, ठीक है। फिर एक वेरी इंपॉर्टेंट फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पाचन तंत्र में या फिर पाचन कार्य में सम्मिलित अंगों के नाम। ये तो अपने ग्रंथियों के नाम पड़े, ग्लैंड्स के नाम पड़े, अब अपन बात किसकी कर रहे हैं, ऑर्गन्स की, ठीक है। Write the names of the organs involve in the digestive system. ये क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसमें कौन कौन से करते हैं तो सात याद रखना है आपको। मुख यानी कि माउथ, ग्रसनी यानी कि यानी फ्रैंक्स, ग्रासनली यानी कि ओसेफेगस, और आमाशय यानी कि stomach, छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन, और बड़ी आंत यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन, और मलद्वार यानी कि रेक्टम। ये पूरा अपना कंप्लीट सात अंग हमारे शरीर में, हमारे पाचन तंत्र में काम करते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सातों की प्रैक्टिस कर लेना, पक्का चांसेस क्वेश्चन है। Mouth, pharynx, pharynx, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine और रेक्टम। मुख, ग्रासनी, ग्रासनली, आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत और मलद्वार, ठीक है। ये पार्ट सार, सारा ही सबकी बात बताऊंगा अभी कौन कौन से क्या, ठीक है। मुख का मतलब जानते हो जिससे हम खाना खाते हैं। ग्रसनी, तो ग्रसनी अपन देखें तो यहाँ ग्रसनी होती है, जहाँ से बाइट अंदर लेते हैं ना अपन, वहां से यहाँ मान लो यहाँ ग्रसनी है, ठीक है। तो ग्रसनी यानी कि फ्रेंक्स, ठीक है।
तो ये चीज़ अपन को ध्यान रखनी है। और ए आर है, सॉरी ए आर। और इसके बाद में अपन बात करें आमाशय stomach, ये रहा stomach, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन, ये दोनों, ये बड़े बड़ी आंत रही, छोटी आंत, ठीक है। यहाँ से जो मैंने बनाया थोड़ा स्ट्रक्चर, और मलद्वार जैसे ये पूरा मलद्वार एनएस से होता है, ये निकलता है जो पूरा मलद्वार है। तो ये सिंपल सिंपल सी बातें आपको इस सातों के सातों नाम याद करने हैं, ठीक है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपका, वो है आपका डायग्राम, ठीक है। डायग्राम जब भी क्वेश्चन आए कि पाचन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए, यानी कि पाचन तंत्र का डायग्राम बनाए, ओनली फॉर चित्र पूछे, डायग्राम पूछे, तो बड़ा ईजी है, मुश्किल कुछ भी नहीं। प्रैक्टिस दो तीन बार करनी, टाइम वेस्ट नहीं करना है बिल्कुल भी, ठीक ठाक बन जाता है बस नॉर्मल। ये देखो यहाँ पर, ये जो यहाँ पर दो ऐसे छोटे छोटे बनाने हैं, ये हैं हमारे Salivary glands, यानी कि जो लार ग्रंथियाँ होती है, ठीक है। मतलब ये हमारे शरीर के अंदर का पार्ट है पूरा, लार ग्रंथियाँ हैं, ये माउथ है, ये ग्रसनी बनाई है बीपन है, ये पूरी ग्रसिका है जिससे खाना अंदर जाता है, ठीक है। ये stomach हो गया, लीवर हो गया, ठीक है, यानी कि यकृत, और ये पेंक्रियाज हो गया, ठीक है। पेंक्रियाज को हिंदी में बोलेंगे अपन अग्नाशय, ठीक है, अग्नाशय, ये अग्नाशय हो गया। फिर ये छोटी बड़ी आंत हो गई और ये गुद्दा हो गया। बस बेसिकली ज़्यादा नाम याद नहीं करने हैं, पांच सात खास खास नाम याद करने हैं, ज़्यादा नाम करोगे तो मुश्किल पड़ता है। देखो डायग्राम में हमेशा फुल मार्क्स कब मिलते हैं, जब मिनिमम पाँच या छः नाम याद कर लिए जाते हैं बस। ठीक ठाक बनाया मैंने, आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा मैंने हष्टपुष्ट बनाया है, ठीक है। तो हष्टपुष्ट डायग्राम आपको बनाना है, तो काफ़ी ईजी है। ये क्वेश्चन तैयार करने हैं और ये डायग्राम तैयार करने हैं। अब एक क्वेश्चन आएगा कि पाचन तंत्र के जो अंग है उन अंगों का वर्णन करो, एक एक ऑर्गन्स का पूरा डिस्क्राइब करो। तब अपन एक नया क्वेश्चन लेंगे जिसमें उनको थोड़ा थोड़ा हर अंग यानी हर पार्ट के बारे में लिखना है। हाँ, तो अब ध्यान से सुनो, यहाँ पर एक बड़ा क्वेश्चन बनेगा आपके, कौन सा बनेगा कि देखो डायरेक्ट आंसर लिखने से पहले पूरी बात समझनी पड़ेगी, वरना यहाँ दिक्कत होगी कौन सा आंसर आपको लिखना है। क्वेश्चन ये बनेगा अगर कि जो हमारे बॉडी पार्ट्स हैं, मतलब हमारे जो ऑर्गन है, किसके digestive system के जो ऑर्गन है, अंग है, उन अंगों का पूरा वर्णन करो। तो सात के साथ जो ऑर्गन थे, वो, वो जो अंग थे, उनका अपन को आंसर लिखना है, उन सातों के सातों को लिखना है। लेकिन तीन नंबर से ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन आएगा नहीं, तो फिर सातों को अगर दो दो लाइन में लिखोगे तो भी फोर्टीन लाइन हो गई। तो दो दो या तीन तीन लाइन आपको मुश्किल से लिखनी है, तीन तीन लाइन। जैसे मुख में कोई तीन लाइन लिखनी है, फ्रेंक्स यानी कि आपकी ग्रसनी में कोई तीन लाइन लिखनी है, ऐसे आमाशय यानी कि सबके अंदर stomach वगैरह में सब में तीन तीन लाइन से ज़्यादा नहीं लिखना है, क्योंकि फिर भी ट्वेंटी वन या ट्वेंटी लाइन हो जाएगी। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। अब मैंने आंसर कैसा लिखा है, जैसे माउथ में इतनी सी बात लिखी है, लेकिन माउथ में ही आते हैं टीथ, भाई मुंह में ही दांत आते हैं, लेकिन दांत आपको इस बड़े वाले आंसर में नहीं लिखना, ये लिखिए फिर सीधा ये लिखना है, इसको अलग क्वेश्चन देना है आपको, ये अलग से पूछा जाएगा, समझ गए। अलग से क्या पूछा जाएगा कि टीथ कितने प्रकार के होते हैं, तो फोर टाइप्स के दांत होते हैं, कौन कौन, कैनीज का क्या काम होता है, प्रीमोलर का क्या काम होता है, मोलर्स का क्या काम होता है, या फिर इंसीजर का क्या काम होता है। मतलब कि कृतंक, रदनक, अग्रचर्वणक और चर्वणक का क्या क्या काम होता है, इन सब के बारे में पूछा जाएगा। या फिर ये पूछ सकता है वन मार्क्स में, ये कितनी एज तक आते हैं, ये कितनी एज तक आते हैं, ऐसे क्वेश्चन अलग से आएंगे। या फिर टीथ खुद का दो नंबर में क्वेश्चन पूछ ले तो वो अपन को आंसर लिखना है। पूरी बात समझ में आ गई। मतलब मेरा कहने का ये है कि इसको आपको अलग से क्वेश्चन बना के लिखना है, और ये और ये और उसके बाद में और तीन चार पाँच छः सात वो अलग क्वेश्चन बनेगा और ये अलग क्वेश्चन बनेगा। लेकिन ये इसके साथ में था कंटिन्यू, इसके जस्ट बाद में ये था, इसलिए मैंने बीच में इसको भी लिख दिया। समझ में आ गई आपके? बस ये क्वेश्चन आपको अलग लिखना है, ये कहना चाह रहा हूँ। चलो अब अपन बात करते हैं, एक एक अंग उठाते हैं। बड़ा क्वेश्चन है ये, निबंधात्मक, बड़ा लॉन्ग क्वेश्चन है। पहला है मुख, माउथ। सब जानते हो, बिल्कुल याद करने की जरूरत नहीं है मुख में क्या क्या होता है। कि मुख है, इसमें दो लिप्स होते हैं, टंग यानी जीभ होती है, जीवा होती है। इनको कुछ अपने शब्दों में ना बोल के साइंस की लैंग्वेज में लिखना है बस। यानी कि मुख कैसा होता है, एक कटोरी नुमा संरचना होती है, स्ट्रक्चर होता है इसका, ठीक है, यानी बॉल शेप्ड। कैसी शेप होती है इसकी? बॉल शेप्ड, यानी कि mouth is a ball shaped organ, यानी कि माउथ एक कटोरी नुमा अंग है। इसके ऊपर जो है, इसके ऊपरी भाग वो कठोर और नीचे कोमल तालु होता है। खुद महसूस कर लो, ऊपर ऊपर वाला कठोर होता है, नीचे वाला तालु जो होता है वो थोड़ा सॉफ्ट होता है, ठीक है। यानी कि the upper portion of mouth has a hard and lower portion has a soft, ठीक है। ऊपरी पार्ट थोड़ा मजबूत एंड टाइट होता है, नीचे वाला पार्ट थोड़ा सॉफ्ट होता है, सॉफ्ट प्लेट जैसा होता है, ठीक है। फिर बात आई मुख में और क्या होते हैं कि मुख गुहा में ही चारों ओर गति कर सकने वाली एक पेशीय जीवा होती है। भाई जीव है उसको अपन सब जगह घुमा सकते हैं, गति करने वाली मतलब घूमने वाली। तो ध्यान नहीं रखना, a muscular tongue that can rotate all around is present within buccal cavity. Buccal cavity का मतलब होता है मसल, जो मसल से बनी हुई हो, मतलब जो पेशियों से बनी हुई हो निर्मित। ये वर्ड ना भी याद रहे तो कोई बात नहीं, आप इतना सा लिख देना कि मुख में चारों ओर गति करने वाली एक जीवा यानी कि जीभ होती है, टंग होती है। इजी है ना बस। इसके बाद में एक छोटा सा एक बात और लिख दो अगर आपको और याद आ जाता है तो, क्या कि इसमें मुख दो मांसल होठों से घिरा रहता है। मुख को जो अब होठ किस काम आते हैं, मुख को खोलने और बंद करने में, भोजन को पकड़ने में। अब अगर होठ नहीं होते तो खाना कैसे खाते, पकड़ा नहीं जाता खाना। तो मुख को खोलने और बंद करने में और भोजन को पकड़ने में सहायक होते हैं कौन, अपने लिप्स। तो the mouth is surrounded by two muscular lips which helps to open and close the mouth and capture the food, ठीक है। यानी कि भोजन को पकड़ने में और मुंह को खोलने बंद करने में हमारे लिप्स काम आते हैं। फिर एक लाइन और है दांतों की। तो मुख के ऊपर और नीचे दो जबड़े होते हैं अपने ऊपर और नीचे जो मसूड़ों से बंद होते हैं, ठीक है। इनमें सोलह सोलह दांत होते हैं, सिक्सटीन सिक्सटीन दांत हैं, टोटल बत्तीस दांत पाए जाते हैं। तो बहुत ऑफ the जोज ये एज के अकॉर्डिंग होते हैं, अपन लास्ट हाईएस्ट जो एज होती है उसके मान के बत्तीस दांत मान के चलना है। तो बोथ the jaws Which are found in upper and lower, दो पोर्शन होते हैं हमारे जो में, ठीक है, जबड़े में। Of the mouth have a set of sixteen teeth, यानी कि सोलह सोलह का एक सेट ऊपर और एक सेट नीचे होता है। ब्रैकेट में आप चाहो तो सिक्सटीन सिक्सटीन भी लिख सकते हो। तो ये बहुत ईजी सा माउथ के बारे में इससे ज़्यादा नहीं लिखना है बस, अगर एक साथ लिखो ना सातों ऑर्गन को तो पूरी बात समझ गए, ओके। फिर नंबर दो सीधे नीचे आ जाओ, फ्रेंक्स। फ्रेंक्स का मतलब होता है ग्रसनी। तो मुख गुहा जीवा व तालु के पिछले भाग में एक छोटी सी कुप्पी नुमा ग्रसनी से जुड़ी होती है, ठीक है, छोटी संरचना जैसे डायग्राम अपन देखा था। फिर ग्रसनी क्या करती है, अब इसका मेन इंपॉर्टेंट काम बताता हूं मैं आपको। जैसे अपन खाना खाते हैं, लेकिन बाइट जैसे ही ली जैसे वो अंदर मुंह में गई, लेकिन कभी कभी आपने देखा हो खाना खाते टाइम खांसी आ जाती है जल्दी से, क्योंकि जब खाना क्या होता है कि हमारी श्वास नली और जो ग्रास नली होती है जिसे हम श्वास लेते हैं वो, और एक ग्रास नली से अपन बाइट लेते हैं वो, दोनों पाइप में खाना एक साथ नहीं जाना चाहिए, ग्रास नली में ही खाना जाना चाहिए। ये फिक्स कौन करती है, ये फ्रेंक्स करती है। मतलब ये जो ग्रेस ग्रसनी है ये किसी भी कंडीशन में अपने खाने को उस श्वास नली में नहीं जाने देती। अगर जब वहाँ चली जाएगी तो फिर अपन को छींक जैसी आती है, फिर खांसी वगैरह आती है, क्योंकि वो खाना वहाँ थोड़ा सा पोर्शन वगैरह अटक जाता है तो खाने से हमें खा खांसी या छींक आती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, लेकिन इसका काम ही नहीं जाने देगी। मतलब यहाँ से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कि ग्रसनी का इंपॉर्टेंट काम क्या है, तो वो है ग्रसनी अपनी संरचना से ये सुनिश्चित करती है, फिक्स करती है कि किसी भी सूरत में, यानी किसी भी स्थिति में, किसी भी कंडीशन में भोजन है ना वो श्वास नली, श्वास नाल में तथा वायु भोजन नाल में प्रवेश ना कर सके। भोजन नाल में तो हवा बीच में ना जाए, हवा चली जाएगी तो फिर खाना अंदर नहीं जाता। कभी कभी ऐसा होता है ना जैसे थोड़ा मुश्किल से बाइट जाती है, उसमें थोड़ी हवा चली जाती है तब। तो एक तो वायु भोजन नाल में नहीं जानी चाहिए, एक भोजन श्वास नाल में नहीं जाना चाहिए, ये किसी भी कंडीशन में नहीं जाने देती ग्रसनी। लेकिन कभी कभी जल्दी जल्दी खाने में जल्दबाजी करने से फिर ये ठीक से काम नहीं कर पाती है। पर अपन खाना खाते टाइम बात करते हैं अगर, तब ये चली जाती है, ठीक है, वरना नहीं जाने देती। और अगर एक क्वेश्चन ये आ जाए कि ग्रसनी अपने स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग तीन भागों में बांटा जाता है इस ग्रसनी को, कौन कौन सी, नासा ग्रसनी, मुख ग्रसनी और कंठ ग्रसनी, ठीक है। तो देख लो, buccal cavity on the posterior part of tongue and plate is joined with a flask shaped pharynx, ठीक है, यानी कि एक कुप्पीनुमा संरचना होती है जो अपने डायग्राम देखी थी। अब मेन ये है कि फ्रेंक्स थ्रू इट्स स्ट्रक्चर, यानी कि स्ट्रक्चर से इंश्योर करती है कि that is no conditions food can enter in the wind pipe या wind pipe and air in the food pipe, यानी कि किसी भी कंडीशन में विंड पाइप जो है wind pipe and air in the food pipe, मतलब भोजन में एयर नहीं जाने देती, और विंड पाइप जो है उसमें ये यहाँ जो अपन लिखा था वो भोजन नहीं जाने देती किसी भी कंडीशन में, ठीक है। दूसरा, the structure of the pharynx is divided into three parts, वो तीन कौन कौन से हैं, नासा, ओरफा और लेरिंग्स या लेरिंगो। आगे फ्रेंक्स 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 सब में जोड़ना, तो बहुत इजी सा ये पार्ट था। दो इसके बाद में और पढ़ेंगे अपन, लेकिन उससे पहले एक क्वेश्चन और जो टीथ का आ गया था, दांतों का।
वो वेरी इंपॉर्टेंट। इसके मैंने एक ट्रिक बनाई इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी और हिंदी वाले भी समझ सकते हैं जैसे, और वो ट्रिक है कांग्रेस आई पीएम मनमोहन को लेकर। पूरी बात समझना, मनमोहन को लेकर, छोटी सी ट्रिक है, कांग्रेस आई पीएम मनमोहन को लेकर। जैसे मोदी सरकार थी उनसे पहले आपको पता है मनमोहन सिंह जी हमारे प्रधानमंत्री थे, देश के 10 साल तक प्राइम मिनिस्टर रहे। कांग्रेस सरकार से तो कांग्रेस उनको लेके आई थी, मतलब उनको पीएम बनाया। तो कांग्रेस से सी, आई का आई, पीएम मतलब पीएम प्रीमोलर, और मनमोहन से एम। तो सी का मतलब सीजर, इन सीजर, प्रीमोलर और मोलर, ठीक है, यानी कि सॉरी कैनीज, सी का मतलब कैनीज, आई का मतलब इंसीजर, पीएम का मतलब प्री मोलर और एम का मतलब मोलर। तो ये एक टाइप है, छोटी सी ट्रिक है, वैसे आप चाहो तो अपने हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हो, ज़्यादा मुश्किल है नहीं। इन चार तरह के दांतों को अपन को लेके चलना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या ज़्यादा काम में लेना है कि कौन सा दांत क्या काम आता है, एक काम, दूसरा किस एज या उम्र तक वो निकलता है, ठीक है। जैसे पहली बात की जाए तो एक छोटा सा थोड़ा एक दो बातें भी लिख ली अपन ने। आपको पता है मनुष्यों में द्विबार दांती दांत व्यवस्था है, ठीक है, यानी कि हमारे यहाँ पर टीथ है, ह्यूमंस है डाइफायोडोंट, ठीक है, diphyodont type of teeth arrangement in in which two different types of teeth. कैसे? एक तो टेम्परेरी, दो द्विबार का मतलब दो बार, टू टाइम्स हमारे दांत आते हैं, एक जो परमानेंट होते हैं, एक जो अस्थायी, जो सबसे पहले आते हैं अस्थायी मतलब टेम्पररी, जिसे अपन कहते हैं दूध के दांत, ठीक है, मिल्क टीथ। जो टेम्पररी टीथ टीथ होते हैं उसके बाद वो टूटने के बाद में परमानेंट टीथ आ जाते हैं, यानी कि स्थायी दांत आ जाते हैं, ठीक है, वो फिर नहीं टूटते, वो अगर टूटते हैं तो फिर समझ आओ आप। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, यानी कि एक तो दो प्रकार के दांत होंगे, अस्थायी जो जिसको अपन दूध के दांत बोलते हैं, एक होता है स्थायी दांत, ध्यान रखना। तो दो दांत कौन कौन से होंगे, टेम्पररी टीथ यानी कि मिल्क टीथ और दूसरी परमानेंट टीथ, ठीक है। और फिर आती है एक्चुअल में दांत कितने प्रकार के होते हैं, तो एक्चुअल में दांत teeth are four types of teeth, ठीक है, यानी कि दांत चार प्रकार के होते हैं। पहला कृत्रिम, ये ये सबसे पहले होते हैं, ये सबसे आगे के दांत जो होते हैं ना वो कृत्रिम दांत होते हैं। ये ये वाले जो दांत फ्रंट के, ये कुतरने के काम आते हैं। कुतरने तथा काटने का काम हमेशा यही करेंगे, आप कभी भी नोटिस कर लेना, कुतरने तथा काटने का काम करते हैं और छः माह की उम्र में ही आ जाते हैं, याद रह जाएगा। यानी कि इंसीजर की अपन अगर बात करें, इंसीजर नाम से ही पता चल रहा है कैंची, ठीक है, यानी कि these are the front teeth that carry out nibbling and cutting of food, ठीक है, कुतरने और काटने का काम करते हैं खाने को, ठीक है। और they come out at six month of age, और छः माह की उम्र में ही, छः माह की उम्र होने के बाद में आ जाते हैं।
दूसरा है कैनीज, रदनक। ये दांत भोजन को चीरने फाड़ने का काम करते हैं और 16 से 20 माह की उम्र, मतलब इनकी जस्ट पास वाले तीखे तीखे जो होते हैं, ठीक है, दो दो होते हैं, दो ऊपर दो नीचे, जो तीखे तीखे से हैं, बहुत ज़्यादा नुकीले आगे से, वो दो ऊपर दो नीचे, ये दो दो, और ये बेसिकली 16 से 20 माह की उम्र में आ जाते हैं, ठीक है। यानी teeth, these teeth work to tear and chop the food, ठीक है, और they come out at the age of 16 to 20 months. Both the jaws, ऊपर और नीचे दोनों जबड़ों में have two two canines each, दो दो टीथ इनमें ये आते हैं कैनीज, ठीक है। फिर अग्र चवर्णक यानी कि प्रीमोलर्स, ठीक है, वो है ये भोजन को सिर्फ चबाने में काम आते हैं। प्रीमोलर और मोलर दोनों ही चबाने में ही काम आएंगे, तो ये तो वैसे ही याद रह जाएगा कि भोजन को चबाने में काम आते हैं। इन सीजन में वैसे ही पता चल जाएगा कैंची मतलब काटने कुतरने का काम करती है। रदनक को ध्यान रखना, ये भोजन को चीरने फाड़ने का काम करते हैं, तो ईजी है। छः माह, सोलह से बीस माह, ये दस से ग्यारह साल की एज में आते हैं। प्रत्येक जबड़े में कितने होते हैं? ये चार चार होते हैं। जन जो नुकीले नुकीले के पास में वन टू थ्री फोर, चार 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 ऊपर चार नीचे, यानी कि ये चार चार होते हैं प्रत्येक जबड़े में। और दस से ग्यारह साल की उम्र में कंप्लीट डेवलप होने के बाद में दस ग्यारह साल बाद में ये आते हैं। तो they are helpful in chewing the food, मतलब चबाने में या भोजन को पचा चबाने में। Both the jaws have four four premolars, they become fully developed in the age of ten से इलेवन ईयर्स, दस से ग्यारह साल के बाद मतलब लगभग वहाँ पर ये डेवलप होते हैं। फिर चवर्णक, ये दांत भी भोजन चबाने में सहायक होते हैं तथा प्रत्येक जबड़े में छः छः पाए जाते हैं। प्रथमतः ये बारह से पंद्रह वर्ष की एज में उम्र में निकलते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना कि these teeth are helpful in chewing of food, वो तो सेम ही है। और six molar teeth are present in every jaw, यानी कि हर की ये किसी में छः छः पाए जाते हैं। और चाहिए ध्यान रखना, फर्स्टली वापस ये ये लाइन लिख देना, they become fully developed in the age of, यहाँ पर दस से ग्यारह की बजाय बारह से पंद्रह कर देना, ठीक है, twelve to fifteen years, English वाला ध्यान रखना, ये बारह से पंद्रह साल की एज में ये आते हैं, ठीक है। ये इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। ट्रिक मैंने बताया, इसको भी फॉलो कर सकते हो ताकि याद रहे। और बहुत ईजी सा कॉन्सेप्ट है। अभी ये क्वेश्चन पूरा नहीं हुआ है, ये क्वेश्चन कंप्लीट चलेगा क्या कि जो digestive system के ऑर्गन है, मतलब जो हमारे पाचन तंत्र के अंग जो हैं उनका वर्णन कीजिए। पूरे बड़ा क्वेश्चन अगर आता है तो उसमें सात के साथ का वर्णन करना है, तो पहला और दूसरा आपको एक साथ उतारना है। इसके बाद में नेक्स्ट वीडियो में करेंगे three four five six seven, और ये क्वेश्चन अलग से उतारना है। मेरी बात को समझते हुए चलना, वरना एग्जाम में ये पता नहीं चलेगा कि कौन सा क्वेश्चन कब और कहाँ है, ठीक है। तो ये चैप्टर बहुत लेंदी ज़रूर है, लेकिन हमको अच्छी मेहनत के साथ इसको कंप्लीट करना है। ओके।